ऐसे रखे तो खराब हो जाता है।
अगर ये शॉपर में रखो तो सही नहीं रहता ना?
नहीं नहीं, वो खराब हो जाते हैं। इसमें रखें।
अच्छा, तो ये भी एक ट्रिक है, टिश्यू में रखें तो ये सही रहते हैं।
हाँ।
देखो बिल्कुल कितने दिन हो गए ना फारूक भाई को गए हुए, धनिया बिल्कुल फ्रेश पड़ा हुआ है। पेपर है।
चलो भाई, ये कॉल गर्ल को सिवाय धंधा करने के कुछ नहीं आता। इतनी मतलब वीडियो बना के इतना हैरत अंगेज करके बता रही है कि टिश्यू पेपर में लपेट के शॉपर में रखो तो धनिया खराब नहीं होता। भाई ये तो हर घर गृहस्थी वाली औरतों को पता होता है। और अम्मा तो ऐसे अंदाज में बोल रही है जैसे पता नहीं अम्मा ने कौन सा ऐसा आ, मतलब दुनिया का कोई चीज़ एक इख्तियार कर लिया है, बना लिया है। अम्मा तो ऐसे मुंह बना बना के, तो दोनों माँ बेटी के ड्रामे और एक्टिंग कब ख़त्म होंगे पता नहीं। वैसे बेटी अच्छा खासा अम्मा को चढ़ा रही है और अम्मा मुंह बना बना के ऐसे बता रही है जैसे पता नहीं कौन सी ऐसी दुनिया की अनमोल चीज़ और अलग चीज़ अम्मा ने बना ली है। तो ये बेटी और ये माँ, बस इनकी ही जोड़ी सही है। अम्मा को सर पे चढ़ाते रहेंगी चने के झाड़ पे और अम्मा चढ़ चढ़ के मज़े लेती है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा, ये अम्मा को जो चढ़ा रही थी ना, तो पता है ना आप लोगों को कि ये अम्मा की ऐसे तारीफ़ें करेंगी, अम्मा को ऐसे चने के झाड़ पे चढ़ाएंगी तो अम्मा और दिल से घर का काम करेंगी ना, जो मैट का काम है ना अम्मा और अच्छे से करेंगी। इसके लिए अम्मा को चने के झाड़ पे चढ़ा रही थी। बाकी ऐसी कोई बात नहीं है कि अम्मा से प्यार करती है इसके लिए अम्मा की तारीफ़ें कर रही थी, ऐसी कोई बात नहीं है। और दूसरी बात कि जैसे ही गोचू का काम कंप्लीट होने वाला था तो एक दो दिन में गोचू आने वाला था, तो इसने फिर बच्चों के पीछे शुरू कर दिया, वेयर is your papa, English की टांग टूटी है ना। आ, इतने दिन से बच्चों को याद नहीं आ रही थी पापा की, सितारा को भी याद नहीं आ रही थी कि मैं बच्चों से पूछूं कि तुम्हारा बाप कहाँ भाग गया। और दो तीन दिन से इसको फिर से पापा याद आ गए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो घटिया काम करने के लिए भेजी थी वो काम हो गया है ना, अब गोचू आने वाला था, इसके लिए इसने दो तीन दिन पहले से ही ड्रामा शुरू कर दिया। तो जो हिसाब से अम्मी की और इसके तीसरे अब्बू की लव स्टोरी पता चली है तो उससे साफ जाहिर होता है कि रिश्ते और छोटा बड़ा होना इन लोगों के लिए कोई चीज़ कुछ मायने नहीं रखती है। सिर्फ और सिर्फ इन लोग अपनी हवस को और अपने गंदे रिश्तों को समझते हैं, बाकी कोई चीज़ को नहीं समझते। तो जिस तरह से आजकल सितारा का और तीसरे अब्बू का छिछोरापना वाईटी पे चल रहा है ना, जो सितारा इतना आगे बढ़ बढ़ के छिछोरापना कर रही है अब्बू के साथ में, तो वैसे भी ये लोग रिश्तों को और छोटे बड़े को आप लोगों को आ, पता ही है ना, कोई मायने नहीं देते लोग। आ, मतलब कहते हैं ना एक रिस्पेक्ट करना होता है बड़ों की, रिश्तों की रिस्पेक्ट करना होता है, वो तो इनके अंदर है नहीं। तो आजकल थोड़ा सी ये डर लगा हुआ रहता है कि कहीं ये अब अब्बू के साथ ही ना शुरू हो जाए यार। जिस तरह से अब्बू के भी जो आशिकाना मिजाज है, मतलब अपनी भाभी के साथ में अफेयर करके नाजायज़ रिश्ते को किस तरह से इन लोगों ने जायज़ बनाया, मतलब ये लोग अपनी गंदगी के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, ये बात तो साबित हो गई है। तो जब इतनी सब गंदगी कर सकते हैं तो क्या सितारा और मतलब सितारा अपने तीसरे अब्बू के साथ में ऐसा कुछ नहीं कर सकती है, इसकी गारंटी कौन देगा? क्योंकि सितारा कोई रिश्ते को नहीं मानती, सितारा कोई भी रिश्ते की अहमियत नहीं समझती। तो सितारा के पास में अब्बू का रहना थोड़ा सी डेंजरस है। तो मेरे हिसाब से तो अब्बू को, इनके अब्बू को ना सऊदी वापस चले जाना चाहिए, वरना तो फिर अम्मी का भी घर ख़राब होगा। जो बहुत सारे गुनाह करने के बाद में घर बना है ना, वो घर ख़राब हो जाएगा। अच्छा, मुझे एक चीज़ से ना थोड़ी सी मतलब अच्छी नहीं लग रही है वो बात कि ये है ना tayyaba को बहुत दिन से ना मेकअप दे के छोड़ी हुई है। सबसे पहली बात तो बच्चों के लिए मेकअप कितना ज़्यादा हानिकारक होता है, कितना ज़्यादा मतलब गलत होता है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। बच्चों की स्किन कितनी सेंसिटिव होती है और मेकअप केमिकल की चीज़ है, तो इतना ज़्यादा मेकअप से फेस पे लगा लगा के मेकअप से खेलना, एक तो उसकी स्किन के लिए, उसकी उम्र के लिए और उसकी आदतों के लिए ख़राब है। दूसरा लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जैसे सितारा के रंग ढंग थे ना, सेम वैसे रंग ढंग है ना ये tayyaba के अंदर डाल रही है। जैसे सितारा को ये सब चीज़ें पहले से पसंद थी, अब tayyaba सेम जो सितारा का बचपन था ना वो tayyaba जी रही है और ये खुद जीने लगा रही है। और आगे चल के मुझे लगता है ना कि ये थोड़ा थोड़ा करके फिर जैसे खुद ने गंदगी शुरू की थी ना, आ, मतलब पहले मेकअप पे आई, फिर दूसरी शादी पे, फिर बॉयफ्रेंड, फिर अम्मी का, अब्बू का, इसका उसका सब लेकर आई। उसी तरह से मुझे ऐसा लगता है कि tayyaba का भी ना मेकअप चैनल ये बहुत जल्दी खोल देंगी। और ये बात सच है, आप लोग खुद देखना कि ऐसी कोई प्लानिंग हो रही है जिसके वजह से ये tayyaba को ये सब दे के रखी है। वैसे बहुत जने ने जो मैंने कल वीडियो डाली थी ना, तो बहुत जने ने ना एकदम सही सही कमेंट किए हैं, जो कि मैंने बात बताई थी कि अम्मी को क्यों बुरा नहीं लगता सितारा का ये सब चाले, छिछोरापना, सितारा का कॉल गर्ल बनना, क्योंकि सितारा है ना अपनी अम्मी के ऊपर गई है। तो ये बात तो सही है ना। हाँ, जो जो कहानियाँ हमने सितारा की सुनी है ना, सेम कहानियाँ अम्मी की भी हमने सुनी है। इतना है कि हम लेकर नहीं आ रहे थे, हम सोचते थे ये लोग खुद अपनी कहानी लाते हैं ना, तो इन लोग ही लेकर आए, हमें क्या ज़रूरत है ना कहानी लाने की। बहरहाल अब आप लोगों ने देख ही लिया है मेरा कल का वीडियो। इससे पहले का जो, जो मेरा कल का लास्ट वीडियो था शाम में डाली थी वो, तो उससे आप लोगों को पता चल ही गया होगा ना कि अब इनके घर के जो बड़े ही रिस्पेक्टफुल बेवड़ा चाचा है ना इनका, जो मगरमच्छ के आंसू निकालता है, तो उसने वीडियो लेकर आ गया और यहाँ से गंदगी शुरू हो गई। मतलब अब सितारा की जितनी गंदगी थी ना, आप लोगों को बहुत साल पहले वाली यही गंदगी किसी और के ऊपर सुनने के लिए मिलेंगी। तो देखते रहिए और कितनी गंदगी आनी बाकी है, मज़ा आएगा हमें भी और आप लोगों को भी, क्योंकि हम तो नहीं ला रहे, ना ही तो हमने ये सब किया है, इन लोगों ने किया है और इन लोग ही के ख़ानदान वाले लेकर भी आ रहे हैं। तो ये काम चोर ने ना एक केक का पीछा पकड़ा हुआ है और इसको मतलब इसने ये कहा कि मैंने केक रख के चूल्हे पे, फिर मैं फ्रेश होने चले गई थी, बच्चे लोग ने गैस बंद कर दिया। मतलब इतनी केयरलेस मॉम है ये, इतनी केयरलेस है कि बच्चों को चूल्हे के पास छोड़ के ये अपना मुंह काला करने के लिए चली जाती है। इसको ये नहीं पता कि बच्चों के लिए चूल्हा और ऊंचाई, पानी, ये सब कितना डेंजरस होता है। हम हमेशा अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं कि बच्चे ये सब चीज़ों के करीब भी ना जाए। और फिर बाद में ये इतनी सी आयत से पूछ रही है कि चूल्हा तुमने बंद किया था ना, मतलब कल को बच्चे चालू कर दे या अचानक से कोई माचिस जला दे या ऐसा कुछ हो जाए और पूरे घर को नुकसान हो, बच्चों को नुकसान हो, ये सब चीज़ों का हमेशा ध्यान रखती है औरत घर में, जिसका ध्यान होता है, इसका बिल्कुल भी ध्यान नहीं। और केक को लेके एक्टिंग किए जा रही है, किए जा रही है, मैं केक बना रही हूँ, सभी को बड़ा इंतज़ार होता है। भाई तू सिर्फ और सिर्फ चू बना सकती है, केक वेक बनाना ना तेरे बस की नहीं है। बस तुझे अभी बोलने के लिए, करने के लिए कंटेंट है नहीं। कौसर जो तेरा मेन कंटेंट था वो चल नहीं रहा क्योंकि वो दूर बैठी है।
तो उसको कौन से हक से गालियाँ खिलाएंगी। जब इसने कौसर का बच्चा खाई थी ना, लोगों ने इसको इतनी गालियाँ दी है, इतनी गालियाँ दी है ना कि इसकी हिम्मत नहीं हो रही है अब कौसर को गंदा करने की। इसके लिए ये है ना मुंह और ये सब दबा के बैठी है, वरना ये इतनी जलील औरत है ना कि ये उसका यूज़ करना छोड़े कभी नहीं। कौसर का बच्चा खाने की वजह से ये उसका यूज़ नहीं कर पा रही है, अब उसको इसके पास में कंटेंट है नहीं कुछ, इसके लिए अब ये केक का पीछा पकड़ी है जो कि केयरलेस औरत ने जला भी दिया। तो ये अ, जो काम करने का एक्टिंग करके दिखा रही है ना, मुझे बड़ा शौक है केक बनाने का, ये बनाने का, वो बनाने का, तो रहने दे भाई, तू खाली चू बना सकती है और तू जो कॉल गर्ल है ना वही काम तू परफेक्ट कर सकती है और कुछ नहीं होगा तेरे से, रहने दे, तुझसे नहीं होगा। अच्छा एक बात और कहना चाहूँगी कि जो लोग Dilbar Babar को और इनकी फैमिली को गरीब समझ के इनकी मदद करते हैं, इनकी गिफ्टों के लिए, इनके घर के लिए, गाड़ी के लिए, बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसे भेज रहे हैं या जो भी मदद कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं, तो आज आप लोग ये देखो कि मैं आगे जो क्लिप दिखाऊंगी ना वो गौर से देखना कि इनके पास में ना फिजूल खर्ची करने के लिए और अपनी अय्याशियों के लिए और घटिया तरीन काम करने के लिए बहुत पैसे हैं। तो आपके अगर पैसे मेहनत के हैं ना तो ऐसे घटिया लोगों को भेजना बंद करो। आगे क्लिप देखो आप लोग और गौर करो कि आप लोग अगर मेहनत का पैसा अपना इनको भेज रहे हो तो इनको पढ़ाई वगैरह में लगाना चाहिए या ये घटिया काम करने में लगाना चाहिए, वो काम जिससे नमाज नहीं होती, ठीक है। तो आगे देखिए, सुमेरा के जो आईलैश है उसको गौर से देखो कि सुमेरा ने भी फेक आईलैश जो परमानेंट होती है ना वो लगवा लिए। इसका मतलब है कि इनके पास में हराम के पैसे के लिए ज़ाया करने के लिए बहुत पैसे हैं, तो इसके लिए ये लोग ये सब घटिया घटिया काम करते रहते हैं। अगर इनको इतनी ज़रूरत रहती या इनको अल्लाह का डर रहता ना तो ये लोग ये सब काम बिल्कुल नहीं करते जो कि ये लोग कर रहे हैं। और आप लोग खुद देखो ना कि Dilbar Babar अगर अपनी वाइफों को इतना ही पर्दे में रखते हैं तो ये सब घटिया काम क्यों करवा रहे? या इन लोग की भी औरतें कॉल गर्ल का काम पे लग गई है इसीलिए इनके पास में इतने पैसे आ रहे हैं, इतने पैसे जो इन लोग बर्बाद कर रहे हैं। तो इन लोग जो आप लोग जो इसके जो भी प्यार करने वाले हैं जिनको इन लोग चू बना के पैसे लूट रहे, तो सिर्फ आप लोगों से ही आ रहे इनके पास में पैसे या इनकी औरत भी कॉल गर्ल का काम कर रही है। जिस तरह से लोग सितारा की तरह आईलैश लगवा, आईब्रो बनवा, खैर आईब्रो उब्रो तो आम सी बात है, बाकी आईलैश लगवा और होठ को पता नहीं क्या क्या करवाते हैं, ये सब करवा के ये लोग धंधा कर रहे हैं और फिर उससे पैसों से इतनी अय्याशी कर रहे हैं, है ना। क्योंकि ना सितारा जो जो तरीके से पैसे कमाती है ना, वो वो तरीके Dilbar Babar भी है ना यूज़ करते हैं। और भी इनकी फैमिली में कुछ लोग हैं जो वो वो तरीके यूज़ करते हैं, जो जो तरीके से सितारा पैसे कमा रही है। और चैनल वाली बात तो आपके सामने ही है, जाहिर सी बात है अगर कॉल गर्ल का काम करवा भी रहे हैं तो वो थोड़ी ना आके बताएंगे ना। लेकिन जिस तरह से इनकी हरकतें दिख रही है ना, आ, मतलब ये सब छिछोरे पने करना, आ, आ, पता है कि ये चीज़ से नमाज नहीं होती है, फिर भी करवाना, तो इससे तो यही साबित हो रहा है कि लोग सितारा का जो दूसरा इनकम है ना कॉल गर्ल का, वो काम भी अपनी वाइफों से करवा रहे हैं और ये लोग खुशी खुशी कर भी रही है। इस वीडियो में ना सितारा को मुस्तफ़ा ने कहा कि कोई सब्सक्राइबर आए हुए हैं, तो सितारा ने फ़ौरन से मना कर दिया, नहीं गेट नहीं खोलना, पता नहीं कौन आया है कौन नहीं आया है। यार मतलब इतनी बेइज्जती करती है ये अपने सब्सक्राइबरों की, जिनके टुकड़ों पे पल रही है उनके लिए ये ऐसी सोच रखती है। और सलाम है वो सब्सक्राइबरों को जो कुत्ते की तरह जलील होने के लिए इसके दरवाजे जाते हैं। लख लानत है तुम लोगों के ऊपर। आप लोगों को सितारा का हमेशा का ड्रामा पता है ना, रात को ये क्या काम करती है वो तो मैंने हर एक वीडियो में शायद से बता के रखा है। तो इसमें भी इसका यही ड्रामा था, कभी ये कहती है अम्मी की तबीयत ख़राब थी, कभी कहती है अम्मी कहती है कि जल्दी सो जाओ, कभी कहती है मेरे सर में दर्द है मैं मेडिसिन लेके सो रही हूँ। और अब इसने उस दिन भी मैंने टोकी थी ना वीडियो में कि इसको कोई ना कोई बहाना चाहिए रहता है जल्दी व्लॉग ख़त्म करने का, ताकि फिर ये अपने जॉब पे जा सके, जो कॉल गर्ल का काम है ना उस पे जा सके। तो उसके लिए ये रात को बहाने करती है कि अम्मी चिल्लाती है जल्दी सो जाओ जल्दी सो जाओ, इसके लिए मैं ब्लॉग का एंड कर रही हूँ। तो इसने फिर ये वाले वीडियो में क्या किया ना, ये सब बहाने नहीं करके इसने ये बोल दिया कि मैं ना बच्चों को सुलाते सुलाते जल्दी सो गई थी, तो अब सुबह हो गई है और सुबह में मैं अल्लाह हाफिज़ कह रही हूँ। बस कर सितारा, कितना झूठ बोलेंगी। आ, सभी को पता चल गया है कि तू कॉल गर्ल है और तू वही काम के लिए जाती है, इसके लिए तू ये सब बहाने बनाती है। कि कितना भी छुपाने की कोशिश करती है, छुपता तो है नहीं। आ, कोई नहीं तो कोई, कोई नहीं तो कोई आ, इसकी पोल खोल ही देता है और हमारे पास में बातें proof के साथ आ जाती है। और जो ड्राइवर बने फिर रहा है जिसको सलाम कर कर के उसकी गाड़ी में घूमते रहती है, तो बाज़ार लाना होता है तो तू ऑनलाइन मंगवाती है, और ऐसा कोई काम होता है तो तू दूसरों से करवाती है। फारूक था वो मार्केट लेके आता था, लेकिन कुछ ना कुछ बहाना करके ये वो गाड़ी में बैठ के जाती कहाँ है ये सोचो। तो वो गाड़ी और ड्राइवर सिर्फ और सिर्फ इसको इसके कस्टमर के पास में ले जाने के लिए और वापस लेके आने के लिए ही रखे गई है, और ये वही करती है। इतनी लालची औरत है, इतना पैसा कमा रही है, अब तो कम से कम इसको कॉलगर्ल का काम छोड़ देना चाहिए ना, लेकिन लालच, बहुत ज़्यादा लालच है इसको। खैर ये जो भी करती है proof तो आ ही जाते हैं, और आगे भी जो भी proof आएंगे हम ज़रूर शेयर करेंगे। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।